अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, 9th Physics का Chapter 1 हम स्टडी कर रहे हैं। इसे हमारा पिछला टॉपिक था फिजिकल quantities और आज का हमारा लेक्चर है 1.3, that is international system of units. Students, physical quantities में हमने स्टडी किया कि all measurable quantities, all measurable quantities are called physical quantities, जैसा कि लेंथ, मास, टाइम, टेम्परेचर। हमने कहा कि वो तमाम quantities जिसकी पैमाइश की जा सकती है या ऐसी quantity जिसको मेजर किया जा सकता है, ऐसी quantity physical quantity कहलाती है। ठीक है, पर आपका हमारा टॉपिक है international system of units. देखिए, जब आप फिजिकल quantity को मेजर करते हैं तो स्टूडेंट्स क्या आप काउंटिंग करके मेजर करते हैं या फिर हम, हमें इसके कोई स्पेसिफिक कोई स्टैंडर्ड रखना पड़ता है काउंट करने के लिए। चलिए एक एक example लेते हैं। फॉर example कि अगर आपको milk या sugar लेने जाते हैं, ठीक है, तो आप किसी दुकानदार के पास जाते हैं तो क्या आए आप उसको ये कहोगे कि मुझे दो sugar दे दे या मुझे एक milk दे दे? Either it's make sense? नहीं ना। तो क्या है कि हमें समझना पड़ेगा कि हमें कितनी quantity of milk या sugar चाहिए जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। ठीक है, हम उसे ये नहीं कह सकते दो milk दे दें, तीन दे दें, एक दे दें या एक sugar दे दें या दो sugar दे दें। इसी तरीके से आप एप्पल लेने जाते हैं, ठीक है, अब लेट सपोज आप एक एप्पल लेने गए, आप उसको कहते हैं एक एप्पल दे दें, तो स्टूडेंट्स वो क्या आपको ऐसे ही उठा के दे देगा? वो मेजर करके देगा ना, because it's a physical quantity, it's a mass. ठीक है, वो मैस जो एप्पल का मैस है वो मेजर करके देगा। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि हमें फिजिकल quantities, कोई भी मेजरेबल quantities है उसका कोई ना कोई स्टैंडर्ड रखना पड़ेगा। ठीक है, there is a need of standard quantities for measuring, for comparing unknown quantities. मिसाल के तौर पे लेट सपोज अगर आप वन के जी ऑफ एप्पल लेने जाते हैं तो आप दुकानदार के पास देखते हैं कि उसके पास वेट्स पड़े होते हैं, वन के जी weight, to के जी weight, three के जी वेट। अब क्या करता है कि वो अपने तराजू के लेफ्ट साइड पे अपना वेट रखता है, राइट साइड पे अगर आप एप्पल लेने गए तो वो एप्पल रखता है और एडिंग करता चला जाता है, करता चला जाता है, जब तक unknown वेट जो है वो नॉन वेट के बराबर ना आ जाए। ये वेट तो उसको पता है, ठीक है, ये unknown है, वो एप्पल डालता चला जाता है, डालता चला जाता है और तब तक स्टॉप करता है जब दोनों ही बराबर हो जाए। बट जब इनिशियली इंसान Physics को जान रहा था तो इनिशियली जो है वो काउंटिंग करके या फिर डंडे की हेल्प से लेंथ को नापा जाता या फिर अनएक्यूरेसी ज़्यादा थी, ठीक है। पर जैसे जैसे Physics को जानना शुरू किया तो साइंटिस्ट ने कहा कि there should be a standard to measure any physical quantity, ठीक है। तो हमने ये देखा कि कोई भी फिजिकल quantity या कोई भी quantity जो एक्सप्रेस की जाए in terms of standard quantity, तो ऐसे standard quantity को क्या बोला जाएगा? यूनिट्स। क्लियर? सो हम लिख सकते हैं what is unit. Unit के बारे में लिखते हैं, unit क्या होता है। सो unit के लिए हमने क्या तय किया? एक standard तय किया। यानी हमने कहा कि let suppose अगर केजी जो है वन किलोग्राम जो है उसको मैस में जो है मैस के लिए एक standard बना दिया कि मैस को जब भी नापा जाएगा, मेजर किया जाएगा, वो किलोग्राम में मेजर किया जाएगा, ठीक है। तो यही वजह है कि आप जब शॉपकीपर के पास जाते हैं, आप उसे कहते हैं कि मुझे वन के जी एप्पल दे दें। आप उसे आप ये नहीं कहते कि वन दे दें, एप्पल दे दें, because वो अगर आप उसे कहोगे वन एप्पल दे दें तो ही विल आस्क यू कि आपको कितने चाहिए, पाव चाहिए या किलो चाहिए, ठीक है। यानी वो आपसे उसका unit पूछेगा, standard पूछेगा, ठीक है। इसी तरीके से आप शुगर बैग लेने जाते हैं, ठीक है, तो आपसे पूछा जाता है कि आपको कितना शुगर चाहिए, वन के जी, टू के जी, थ्री के जी, यानी आपसे उसका standard पूछता है पहले शॉप्स कीपर, ठीक है। तो इसी तरीके से तो unit क्या है, ये वो standard है quantities का, ठीक है, जिसमें जिसमें इसको एक्सप्रेस किया जाता है, स्टैंडर्ड quantity को unit में एक्सप्रेस किया जाता है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं a standard, a standard you know कैसा standard, एक ऐसा यानी as a set, a standard is एक ऐसा standard जो है सेट किया गया किसके लिए, फॉर अ quantity. कैसी quantity, फिजिकल quantities के लिए, ऑल मेजरेबल quantities के लिए एक standard जो है वो आपने सेट कर लिया, जिसमें आप इसको क्या करोगे, then it can be expressed जिसमें unit को आप उस standard, उस quantity को आप उस standard unit में आप express करोगे। Can be expressed in term of in terms of that standard quantity. So यहाँ पे मैंने क्या लिखा कि एक standard को सेट किया गया फिर, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ मीनिंगलेस कह रही, हो रही थी कि एक मुझे milk दे दें, दो sugar दे दें, ठीक है, ये चीज़ नॉनसेंस थी। फिर एक standard सेट किया गया। कैसा standard? एक ऐसा standard सेट किया गया quantities के लिए, मेजरेबल quantities के लिए, जो जिसमें इसको एक्सप्रेस किया जा सके in terms of standard quantities की, in term of standard quantity में एक्सप्रेस किया जा सके उन quantities को, ठीक है। और ऐसी standard quantities को क्या नाम दिया गया? This is known as unit. तो हम ये कह सकते हैं this standard quantity is called unit. Okay students, अब हुआ क्या कि एक standard तो हमने रख लिया। अब होता क्या है कि जैसे जैसे science के फील्ड में डेवलपमेंट होती है, technology में डेवलपमेंट होती है, तो हम कॉमनली जो है वो एक system of units की तरफ जाना शुरू कर देते हैं। वर्ल्ड जो है वो एक system of unit की तरफ जाना शुरू कर देती है। तो ऐसे में स्टूडेंट्स एक eleventh General Conference होती है Weight and Measures Paris में 1960 में अडॉप्ट करती है एक system of units जिसको नाम दिया जाता है international system of units, ठीक है, जिसको हम शॉर्टकट में SI से रिप्रेजेंट करते हैं, सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट यानी si units. क्लियर? अब si unit स्टूडेंट्स उसको हम दो तरह से डिवाइड करते हैं। international system of units को हम दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। The first is base units The second is derived units. Derived units. Student, जैसा कि हमने स्टार्ट में कहा था कि जब आप फिजिकल quantities को रीड करते हैं तो फिजिकल quantities दो तरह की होती हैं, बेस quantities और derived quantities. बेस में हमने कहा था कि ये वो quantities हैं जो फाउंडेशन फराहम, बुनियाद फराहम करती हैं दूसरी quantities को, या फिर यूं कह लीजिए कि बेस quantity वो होती हैं जिनमें दूसरी quantities को एक्सप्रेस किया जाता है। क्लियर? तो यहाँ भी ऐसा ही हुआ कि जब एक international system of unit को का एक सेटअप जो है रखा गया, सिस्टम रखा गया, उसमें जो है सेवन base units रखी गई, ठीक है, टोटल सेवन base units रखी गई और ये तय हो गया कि ये base unit है। अब इन base unit को यूज़ करके कोई भी अदर quantity unit जो है वो डिराइव किया जा सकता है। जैसा कि बेस quantity में हमने कहा कि इसको यूज़ करके कोई भी अदर quantity एक्सप्रेस की जा सकती है, ऐसे ही फिर इस मीटिंग के अंदर, ठीक है, ये तय हुआ साइंटिस्ट के दरमियान कि ये base units हैं, सेवन base units हैं, इन सेवन base units को यूज़ करके कोई भी अदर unit डिराइव किया जा सकता है। ठीक है, आइए जानने की कोशिश करते हैं वो सेवन base units है कौन सी। सबसे पहले base units के बारे में लिख लेते हैं। base units कौन सी हैं? The unit that describe, the unit that describe base quantities, the unit that describe base quantities are called, are called base units. Okay students, ऊपर हमने कहा कहा कि ये चीज़ नॉनसेंस थी कि तुम एक sugar ले आओ, दो जो है वो milk ले आओ, तो ये चीज़ तो एक standard सेट किया गया। और वो standard क्या था? उन quantities का एक quantities का एक standard सेट किया गया जिसमें हम एक मेजरेबल quantity को एक्सप्रेस कर सके, जिसको हमने नाम दिया unit. तो बिल्कुल ये उन्हीं यूनिट्स की बात हो रही है कि base units वो होती हैं जो बेस quantities को जिसमें एक्सप्रेस किया जाता है, डिस्क्राइब किया जाता है, ऐसे यूनिट्स base units कहलाती हैं। और ये वो base units हैं जो कि टोटल सेवन है, और ये वो base units हैं जो अदर quantities को फाउंडेशन देती हैं, बुनियाद देती हैं, जिसमें से अदर base units जो हैं, सॉरी ड्राइव अदर यूनिट्स को डिराइव किया जाता है। तो आइए लिख लेते हैं कि वो कौन कौन सी यूनिट्स हैं। Student, these are the Length, mass, time, length, mass, time, electric current, intensity of light, and, uh, temperature, amount of substance, amount of substance. So उस मीटिंग में स्टूडेंट साइंटिस्ट के दरमियान उनके एग्रीमेंट से ये टोटल सेवन base units हैं जो कि फिजिकल quantities को यानी बेस फिजिकल बेस quantities को डिस्क्राइब करती हैं, और ये तय किया गया कि ये वो base units हैं जिसकी बेस पे तमाम के तमाम जो नया यूनिट है इसमें से डिराइव्ड होके निकलेगा। ठीक है, बाकी तमाम यूनिट डिराइव्ड हैं और ये सिर्फ और सिर्फ सेवन जो है ये base units हैं। ठीक है, और साथ सिंबल भी Physics में हम इसके यूज़ करते हैं, जैसा कि लेंथ को एल से रिप्रेजेंट किया जाता है, स्मॉल एल से, मैस को स्मॉल एम से, टाइम को स्मॉल टी से रिप्रेजेंट किया जाता है, इलेक्ट्रिक करंट को आई से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, एंड इंटेंसिटी ऑफ लाइट को एल से रिप्रेजेंट किया जाता है, टेम्परेचर को कैपिटल टी से रिप्रेजेंट किया जाता है और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। ये कुछ सिंबल्स थे और प्लस इनके जो सिंबल्स के साथ साथ जो यूनिट्स थे वो भी हमें बताए गए, जैसे कि लेंथ को जब भी मेजर किया जाएगा that will be in metre, clear, और मैस को किलोग्राम, इसी तरीके से टाइम को सेकंड एंड इलेक्ट्रिक करंट को स्टूडेंट्स किया जाएगा एम्पेयर में, इसी तरीके से इंटेंसिटी ऑफ लाइट को कैंडेला में एंड टेम्परेचर को केल्विन में, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल में। तो ये वो base units का एक सिस्टम था जिसमें ये तय किया गया कि जब भी सेवन के सेवन base unit से दूसरी यूनिट को ड्राइव किया जाएगा और ये इसका सिंबल यूज़ होगा और मीटर जो है किलोग्राम मीटर लेंथ का यूनिट है, किलोग्राम का यूनिट, मैस का यूनिट किलोग्राम है, टाइम का सेकंड है, इलेक्ट्रिक करंट का एम्पेयर है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट का कैंडेला, टेम्परेचर का केल्विन है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का मोल है। और साथ हमें इसके सिंबल भी दिए गए स्टूडेंट्स, जैसा कि मीटर को सिंबल दिया गया एम, एम सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, किलोग्राम को केजी से करते हैं, सेकंड को स्मॉल एस से करते हैं, एम्पेयर को आप सिंबल ए से करते हैं, कैंडेला को यानी सी डी से करते हैं, ठीक है। और केल्विन जो है उसके लिए सिंबल यूज़ किया गया दैट इज़ के, और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस यानी मोल के लिए सिंबल यूज़ किया गया एम ओ एल। ये इसकी यूनिट्स की सिंबॉलिकल रिप्रेजेंटेशंस है। तो यही वजह है कि जब आप बेसिकली, जब आप milk लेने जाते हैं तो आप उसको क्या कहते हैं, आप उसको कहते हैं कि मुझे वन के जी ऑफ milk, milk या वन के जी ऑफ sugar जो है ये चाहिए। अब वन के जी जो है वो शॉपकीपर को समझ आता है कि वन के जी is a standard unit of mass. वो आपको वन के जी का मैस जो है वो तोल के देता है, नाप के देता है, तो आप समझ आते हैं कि ये, अ, जो है एक स्टैंडर्ड सर्टिफिकेशन होती है आपकी, ठीक है। इसी तरीके से टाइम को आप सेकंड्स में मेजर करते हैं, लेंथ जब आप नापते हैं तो इंटरनेशनली लेंथ को मीटर में नापा जाता है, ठीक है। टेम्परेचर को आप जब नापते हैं इंटरनेशनली उसको केल्विन टेम्परेचर में, अ, मान, अ, नापा जाता है। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को मोल में नापा जाता है। स्टूडेंट्स बेस quantity तो हमें पता चल गया कि ये वो यूनिट्स हैं, base unit वो हैं जो अदर यूनिट्स को फाउंडेशन देती हैं, ठीक है, जिनमें से अदर यूनिट एक्सप्रेस की जाती है। वो अदर यूनिट है कौन सी? वही तो है student derived units. Derive unit, derived mean क्या करता है, जिसको किसी चीज़ में से अखज़ किया जाए, जिसको किसी चीज़ में से निकाला जाए, डिराइव्ड करके निकाला जाए। तो हम डिराइव्ड करके क्या कह सकते हैं, the unit use to measure derived quantities. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं डिराइव यूनिट के बारे में लिखा जा सकता है the unit used to measure derived The unit used to measure derived quantities are called derived unit. Simply derived quantities कौन सी होती हैं? जिन जो बेस quantity के टर्म में एक्सप्रेस होती थी, ठीक है। तो जो जितने भी डिराइव्ड quantity हो बेसिकली वो बेस quantity में से निकली है, ठीक है। तो जो जितने डिराइव्ड यूनिट्स हैं वो base unit के टर्म में एक्सप्रेस हो रहे हैं, ठीक है। तो उनको हम क्या कह रहे हैं? Derived units. So derived quantities का हमने कह दिया कि डिराइव्ड quantities या डिराइव्ड यूनिट्स जो है वो क्या है, जो कि डिराइव्ड यूनिट्स को, डिराइव्ड quantities या डिराइव्ड यूनिट्स क्या है जो डिराइव्ड quantities को एक्सप्रेस करती हैं, ठीक है। सो डिराइव्ड यूनिट्स कौन कौन सी स्टूडेंट्स हमारे पास ये है speed, acceleration, volume and force, pressure, density, charge, बहुत सारी हैं स्टूडेंट। जो भी बेस आप यूनिट आपके पास है, जो भी नया यूनिट आप ड्राइव करोगे वो डिराइव्ड यूनिट कहलाएगा, क्योंकि वो base unit में से डिराइव्ड हुआ होगा, ठीक है। So speed, acceleration, volume, force, pressure, ये वो हैं, ये तो आपके कोर्स में गिवन है, ठीक है। प्रेशर, डेंसिटी, चार्ज, अब ये तमाम के तमाम वो quantities हैं दैट इज डिराइव्ड quantity. आइए देखते हैं कि derived units ये कैसे है, ठीक है, और कैसे ये base unit में से डिराइव्ड होके निकलती हैं। स्टूडेंट सबसे पहले देख लेते हैं स्पीड को, ठीक है। स्पीड में आपको कैसे रिलेशन मिलता है। स्पीड स्पीड इक्वल होता है डिस्टेंस बाय टाइम के। अब डिस्टेंस और टाइम अगर देखा जाए दोनों ही आपके पास क्या थी, बेस quantities थी, और इसके base units हमें गिवन है, ठीक है। बेस quantity की base unit गिवन है, डिस्टेंस ये नहीं लेंथ है, ठीक है। डिस्टेंस क्या होता है, किसी चीज की लेंथ, तो उसको आप किस चीज में मेजर कर रहे थे, उसको आप मेजर कर रहे थे मीटर में, मीटर में, ठीक है। और टाइम को किसमें मेजर कर रहे थे? सेकंड में। अब मीटर और सेकंड दोनों क्या थे स्टूडेंट? ये दोनों ही तो base units हैं। These two are, these both are base unit, base unit, और ये भी क्या है? base unit है। क्लियर? इसी तरीके से नेक्स्ट देखा जा सकता है वॉल्यूम के अंदर। वॉल्यूम, वॉल्यूम जो है वो आपके पास किसके बराबर है? That is equal to length cross base cross height. अब फिजिकली आप इन तीनों यूनिट्स को चेक कर सकते हैं, तीनों, अ, के तीनों लेंथ, बेस, क्रॉस, हाइट, ये किसमें आ जाता है? ये base units हैं। जबकि आपने एक, इससे एक नई quantity भी डिराइव कर ली जिसको आपने कह दिया वॉल्यूम, यहाँ से आपने एक नई quantity डिराइव कर दी जिसको आपने कह दिया स्पीड, और ऐसे जो unit आपने, ए, यूज़ किया है, लाजमी सी बात है बेस quantities जो आपने यूज़ किए हैं तो इन बेस quantities के base unit भी यूज़ किए होंगे ऑब्वियसली, तो उससे जो unit आपने डिराइव किया है derived unit है, क्योंकि ये base unit में से लेके निकला है। तो यहाँ पे भी आ जाएगा metre cross metre cross metre, तो क्या चीज़ आ जाएगी? Cubic metre. This one is the first example, this one is the second example. आइए बढ़ते हैं थर्ड एग्जांपल की तरफ। अगर आप, अ, डेंसिटी और, अ, की एग्जांपल ले लें, डेंसिटी इक्वल होती है students, density is equal to mass by volume. अब याद कीजिए कि मैस जो है ये एक बेस quantities थी, जबकि वॉल्यूम है वो एक, अ, वो समझ लीजिए कि एक, अ, derived quantity है, क्योंकि वॉल्यूम जो है वो base units को यूज़ करके उसमें से unit derived होता है, ठीक है, base units को यूज़ करता है। तो यहाँ भी देख लीजिए, मैस को हम मेजर करते हैं किलोग्राम में और, अ, वॉल्यूम को मेजर करते हैं क्यूबिक मीटर में, ठीक है। तो मैथमेटिकल रूल से अगर मैं इसको यूँ लिखना चाहूँ के जी एम माइनस थ्री, तो ये किस चीज़ का unit बन जाएगा? डेंसिटी का। बट ये unit किस क्यों, अ, ये unit जो है वो derived unit क्यों, अ, क्यों कहलाता है? क्योंकि अगर आप देखो तो केजी जो है वो base unit में मैस का unit है और मीटर जो है वो बेस में किसका unit है? लेंथ का। तो mass and length both are the base units, तो जो नया unit derived हुआ है it is the derived unit because it's derived from base units. So ये थी स्टूडेंट एक्सप्लेनेशन base units की और derived units की, जिसको आपने देखा। और आप जितने भी यूनिट ले लें इसमें, ठीक है, स्पीड को ले लें तो ये है मीटर पर सेकंड, आप एक्सेलरेशन को ले लें ये है मीटर पर सेकंड स्क्वायर, आप वॉल्यूम को ले लें ये है क्यूबिक मीटर, फोर्स को ले लें इसको हम न्यूटन में मेजर करते हैं या फिर के जी एम एस माइनस टू में भी मेजर किया जाता है इसको, ठीक है। प्रेशर को ले लें आप, फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है, न्यूटन स्क्वायर मीटर में मेजर किया जाता है। इसी तरीके से डेंसिटी को आप देख चुके हो, डेंसिटी को हम किलोग्राम क्यूब पर क्यूबिक मीटर में मेजर करते हैं। चार्ज को आप जो है वो कूलम में मेजर करते हैं, ठीक है। तो ये तमाम derived units हैं, क्योंकि ये base unit में से निकली है, base unit में से डिराइव्ड होके निकली है, इसलिए आ, हम इनको derived units कहते हैं। और ये जिन यूनिट्स को यूज़ करता है वो base units है। So these are the actually system international units, और जो हमें Physics फिजिकल quantities के लिए एक स्टैंडर्ड सेट करता है और एक स्टैंडर्ड के साथ उन quantities को हम उसमें एक्सप्रेस करते हैं। स्टूडेंट्स, आपने टॉपिक के लास्ट में मुझे वीडियो के लास्ट में लाजमी बताना है कि आपको ये वीडियो कैसे लगी। आपका नेक्स्ट टॉपिक है prefixes, that is 1.4। Stay tune, thanks.